Hello friends, कैसे हो आप सभी। मैं मुकेश स्वागत करता हूं आपका technical sokil यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने कमेंट किया था कि मैं एक jewellery saw बनाऊं जो कि लोहा, लकड़ी, एम डी एफ बोर्ड और प्लास्टिक को बिल्कुल आसानी से काट सकती है, तो आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एक बहुत ही शानदार jewellery saw. तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो इस jeweller saw, इस coping saw को बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक लकड़ी की चीप, जैसा कि आप देख सकते हैं, और ये आपको कारपेंटर शॉप से बिल्कुल आसानी से मिल जाएगी पच्चीस से तीस रुपए की। और इसकी जो मोटाई है वो आप देख सकते हैं एक सेंटीमीटर यानी कि दस एम एम, और चौड़ाई इसकी तीन सेंटीमीटर के लगभग है, और इसकी लंबाई पाँच फीट की है, जो कि मैं पच्चीस रुपये की मात्र लेके आया हूँ कारपेंटर शॉप से। तो आप इस हिसाब से अनुमान लगा सकते हैं कि ये कितनी बार अलग अलग प्रोजेक्ट्स के लिए काम में आ सकती है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने चौदह सेंटीमीटर लंबाई और एक सेंटीमीटर चौड़ाई का इस तरह से मार्क किया है और यहाँ से हम कट करेंगे। अब दूसरा मार्क करने के लिए यहाँ से मैंने एक एक सेंटीमीटर इस तरह से छोड़ दिया है और यहाँ पर एक एक सेंटीमीटर की दूरी पे दोनों तरफ मैंने इस तरह से लाइनिंग खींच के मार्क कर दिया है। अब यहाँ से मैं लूँगा साढ़े नौ सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से एक सेंटीमीटर यानी दस एम एम का बीच में इस तरीके से मार्क करके और हम सीधा लाइनिंग खींच देंगे वहाँ तक। तो ये दो डायग्राम बन गए हैं। दूसरा नंबर का जो डायग्राम बना है उसी प्रकार से हम तीसरे नंबर का डायग्राम भी बनाएंगे, सेम साइज और आकार का। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको समझा भी देता हूँ कि किस तरह से हमने क्या किया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले नंबर का ये डायग्राम है और दूसरे नंबर का ये, तीसरे नंबर का ये, और इसकी जो लंबाई है वो हमने ली है एक इंटू चौदह सेंटीमीटर। और इसी प्रकार से जो दूसरे नंबर वाला डायग्राम है उसके लिए हमने एक इंटू साढ़े नौ सेंटीमीटर और तीसरे नंबर वाले की भी हमने सेम साइज ली है एक इंटू साढ़े नौ सेंटीमीटर। अब दूसरे और तीसरे नंबर के डायग्राम में यह साइज भी अटैच्ड है एक इंटू तीन सेंटीमीटर, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से। तो तीनों डायग्राम यहाँ पर बन चुके हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम इनकी कटिंग कर लेते हैं। हमारे चैनल पे कमेंट बॉक्स में यही सवाल सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला था कि ये jewellery saw कहाँ पर मिलेगी, तो इसका भी मैं आज के इस वीडियो में जवाब देने वाला हूँ। तो साइज के अनुसार हमने कटिंग कर ली है। अब जो एक इंटू चौदह सेंटीमीटर की कटिंग की थी उसको दोनों तरफ से दो दो एम एम के लगभग तिरछा करना है इस तरीके से, जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। अब टी आकार की दोनों लकड़ी की चीपों के ऊपर हम इस तरीके से शेप देंगे, दो दो एम एम ऊपर नीचे से मोटाई की कटिंग करेंगे और लंबाई इंटू चौड़ाई एक सेंटीमीटर ही रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इनकी कटिंग कर लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यार, जिस चीज़ को बना रहे हैं हम उसी से कटिंग करेंगे यहाँ पर।
तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इन दोनों की हमने यहाँ पर इस तरह से कटिंग कर ली है, ठीक है। और ये क्यों की है आपको एक एक चीज़ यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर इनके बीस सेंटीमीटर में जहाँ से हमने कटिंग की है तो यहाँ पर मार्क कर लेंगे और यहाँ पर हम लगभग चार एम एम का छेद करेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से हमने छेद कर लिया है और इसी प्रकार से दूसरे वाले पे भी हम इसी तरह से छेद कर लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दूसरे वाले पे भी छेद कर लिया है और अब हम इनको चिपकाएंगे। यहाँ पर इस तरह से फिक्स करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको हम इंस्टेंट ग्लू के द्वारा यहाँ पर चिपका रहे हैं, लेकिन इंस्टेंट ग्लू के द्वारा ही चिपकाने से काम नहीं चलने वाला, क्योंकि हमें इस jewellery saw को और भी मजबूत बनाना है। तो इसके लिए यहाँ पर हमें कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने एक एक इंच की दो दो एम एम की कीले लिए दो पीस, और इनको हम दोनों तरफ लगाएंगे। और इसका फ़ायदा यह होगा कि बीच वाली जो चीप है वो दोनों तरफ की चिपों के साथ अच्छे से मजबूत हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने दोनों तरफ कीले ठोक दिए और अब इनके जोड़ों पे हम वापस से इंस्टेंट ग्लू इस तरह से डाल देंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये इतना मजबूत हो गया है कि आप इसको दस फीट ऊपर से भी गिरा दोगे तो ये नहीं टूटेगा। अब यहाँ पर हम एक लकड़ी की चीप का टुकड़ा और लेंगे, एक बाई एक और लंबाई चार सेंटीमीटर। तो इसको हम यहाँ पर इंस्टेंट ग्लू के द्वारा आसानी से चिपका देंगे। इसको चिपकाने के बाद में हम इस jewellery saw की एक अच्छी सी शेप दे देंगे किसी टूल या सैंड पेपर के द्वारा। तो हमने अपने चैनल पे एक टूल बनाया था, एंगल ग्राइंडर मशीन, तो आप जाके देख सकते हैं। तो इसी के द्वारा यहाँ पर मैं ये शेप दे रहा हूँ, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरह से कर लिया है और ये देखिए पीछे से हमने इसको नुकीला कर लिया है। और अब आप चाहे तो इसके ऊपर कलर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ब्लैक कलर करने वाला हूँ इसके ऊपर, तो चलिए कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, कलर करने के बाद में कुछ इस तरह से ये दिख रहा है। अब हम एक लोहे की पत्ती लेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये दो एम एम की है। ये आपको लोहे की दुकान पे मिल जाएगी जहाँ पर खिड़की दरवाजे वगैरह बनते हैं वहाँ पर। तो वहाँ पर ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। अगर इसके कोई पाँच दस रुपये ले ले वो एक अलग बात है, क्योंकि यार मैं तो फ्री में ही लेके आया था। और जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, एक सेंटीमीटर की दूरी पे हमने इस प्रकार से मार्क कर लिया है और फिर उसके बाद में एक एक सेंटीमीटर की दूरी पे हम यहाँ पर इस तरह से मार्क कर रहे हैं और टोटल यहाँ पर छः मार्क करेंगे, यानी हम टोटल छः टुकड़े यहाँ पर करने वाले हैं एक एक सेंटीमीटर के। लेकिन इससे पहले हम सभी टुकड़ों के अंदर पाँच एम एम का छेद करेंगे, जैसा कि हमने jewellery saw के अंदर किया था। तो चलिए अब हम इनकी अच्छे से फिनिशिंग कर लेते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पर सैंड पेपर के द्वारा भी ऐसा कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने दो एम एम मोटाई की ये पत्तियाँ कट करके फिनिशिंग कर ली है। और अब हम लेंगे इस प्रकार के दो नट बोल्ट जो कि चार एम एम और एक इंच के हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब दो पत्तियों के ऊपर हम दो नटों को इस तरह से फिक्स करेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अब हम यहाँ पर लेंगे दो वाशर जो कि इस तरह के हैं और इनको हम बोल्ट के ऊपर इस तरह से लगाएंगे, क्योंकि बोल्ट के अंदर ये काफ़ी जगह होती है बीच के अंदर, जैसा कि मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये अच्छे से वाशर इसके अंदर फिक्स हो जाते हैं। तो इन वाशरों को इसके अंदर फिक्स करके यहाँ पर करेंगे हम एक इजी वेल्डिंग, वो भी सोल्डरिंग आयरन के द्वारा। लेकिन इससे पहले हम यहाँ पर इन नट बोल्टों को सैंड पेपर के द्वारा अच्छे से घिस लेंगे ताकि अच्छे से वेल्डिंग यानी सोल्डरिंग हो जाए। तो इस तरह से हमें घिसना है। तो चलिए नट बोल्टों के साथ साथ वाशरों को भी हमें घिसना है, जहाँ पर हमें वेल्डिंग करनी है वहाँ से हम घिस लेंगे वाशरों को भी। अब एक एक पत्ती को हम jewellery saw के ऊपर इस तरह से चिपकाएंगे स्टंट ग्लू के द्वारा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर चिपक जाएगा। अब बोल्ट को हम इस तरह से डाल के और नट को हम इस तरह से कस देंगे कि वो पत्ती तक बिल्कुल अच्छे से सट जाए। और यहाँ पर हम पेस्ट डाल के और अच्छे से सोल्डरिंग कर देंगे, जैसा कि यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स इसी तरह से हमें दूसरी तरफ भी करना है। तो यार आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ भाई के वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और जो लोग चैनल पर नए आए हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि यार मैं इसी प्रकार के नए नए वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। क्योंकि यार आप लोग भी मुझे इसी तरह के नए नए कमेंट करते रहते हैं कि मुकेश भाई अब की बार ये चीज़ बनाना, इसी तरह के आपके काफ़ी कमेंट हो जाते हैं यार। तो मैं आप लोगों के जवाब नहीं दे पाता, लेकिन आप लोगों के कमेंट ज़रूर पढ़ता हूं और उसी हिसाब से आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेके आता हूं। अब इसी प्रकार से छेद के बीच सेंटर में दूसरी तरफ भी हम एक एक पत्ती और चिपकाएंगे। तो यहाँ पर टोटल चार पत्तियां लग चुकी है और दो पत्तियां शेष है। तो दोनों पत्तियों को एक एक करके इस तरह से लगाएंगे, चिपकाना नहीं है।
अब यहाँ पर दोनों पत्तियों के बीच में आप जगह देख रहे होंगे दोनों तरफ, यहाँ पर लगेगी ब्लेड। लेकिन इस ब्लेड को हम कसेंगे कैसे, तो इसके लिए जो वाशर हमने लिए थे वो लगाएंगे हम बोल्ट के ऊपर इस तरह से, और यहाँ पर करेंगे हम वेल्डिंग यानी कि सोल्डरिंग, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी जो सोल्डरिंग की थी सेम वैसे ही। तो यार फ्रेंड्स आप यकीन मानिए इस प्रकार से सोल्डरिंग करने से ये अच्छे से मजबूत हो जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये नब्बे परसेंट कंप्लीट हो चुका है और अब हम लगाएंगे इसके ऊपर हैंडल। तो हैंडल लगाने के लिए यहाँ पर मैं एक लकड़ी का टुकड़ा ले रहा हूँ, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आप इसको सैंड पेपर के द्वारा अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हैं, क्योंकि मैंने अपने वीडियो के अंदर काफ़ी बार एम डी एफ बोर्ड और लकड़ी की अच्छी शेप दी हुई है सैंड पेपर के द्वारा, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। फिलहाल मैं अपने टूल जो कि एंगल ग्राइंडर मशीन हमने बनाई थी उसी के द्वारा कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हम इसको साढ़े दस सेंटीमीटर ले लेंगे। फ्रेंड्स इस लकड़ी के अंदर दो छेद थे, तो इनको हम इसी लकड़ी के बुरादे के द्वारा अच्छे से पैक करके फिनिशिंग कर देंगे। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लकड़ी के बुरादे में फेविकोल मिक्स करके हम बिल्कुल इजीली ऐसा कर लेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इसको अच्छी डिज़ाइन दे दी है और इसकी पकड़ भी बहुत मजबूत रहेगी और जो छेद थे उनको भी हमने भर दिया है। अब हम इसको यहाँ पर इस तरह से लगाएंगे, तो उससे पहले हम यहाँ पर करेंगे इस तरह से छेद। फ्रेंड्स ये छेद आप मैनुअली भी कर सकते हैं, स्क्रू ड्राइवर या फिर नुकीली छेनी के द्वारा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसको लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैं हथौड़ी के द्वारा इसको अच्छे से ठोक देता हूँ, देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम इसके अंदर लगाएंगे ये ब्लेड। तो अब सवाल ये उठता है कि भाई ये ब्लेड मिलती कहाँ है। और वैसे तो आपको एक चीज़ और बता दूं कि काफ़ी फ्रेंड्स ने ये सवाल मुझसे किया है कि यार ये जो jewelers saw है ये आप कहाँ से लेके आए, हमें तो मार्केट में मिली ही नहीं, या फिर ये ब्लेड आप कहाँ से लाए, ये हमें मिली ही नहीं। तो आज ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्योंकि यार एक एक करके सबको बताना तो मुश्किल था, तो मैंने सोचा किसी वीडियो के अंदर मैं ये सारी आपको जानकारी दे दूंगा। तो फ्रेंड्स आपको मैं यहाँ पर बता दूं कि ये जो jewellery saw आपको मिलेगी ये वहाँ पर मिलेगी जहाँ पर ज्वेलरी के जो टूल्स मिलते हैं, औजार मिलते हैं, उस दुकान पे आपको ये jewellery saw मिलेगी। तो यहाँ पर हमें इस ब्लेड को बिल्कुल टाइट लगाना है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं jewellery saw के मुंह को मैंने थोड़ा सा नीचे कर दिया था, क्योंकि यार ये स्पंज टाइप में होता है और इस तरह से ये बिल्कुल टाइट लग जाएगा, देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं आपको दोनों jewelers saw बता देता हूँ। ये देखिए इस तरह की आती है मार्केट की, जो कि आगे वाली है, और वो वाली हमने बनाई है। दोनों की साइज बिल्कुल एक्यूरेट सेम है, लंबाई चौड़ाई सब कुछ। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। प्लास्टिक, मेटल, लकड़ी, एम डी एफ बोर्ड सबकी ये कटिंग करेगी। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं कि jewellery saw के द्वारा हम चाहे जैसी डिज़ाइन भी दे सकते हैं इसको घुमा के, और कटिंग भी कर सकते हैं सीधी, टेढ़ी या फिर जैसी चाहे मोड़ के। तो इसीलिए यहाँ पर मैं आप लोगों को इस तरह से करके बता रहा हूँ।
तो यार फ्रेंड्स आपको ये jewellery saw कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर, और जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन के ऑल पे क्लिक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. धन्यवाद दोस्तों।